कि जो मांगे हैं जिसको लेकर के हमारी महला पड़वेक्षिक्राइब भूखरताल पर बैठी है वो है कि सरकार ने जो नियम बणा रखा है एक मांदे निर्धारन का वो मांदे का निर्धारन जल्द से जल्द करें और वो मांदे का भुपतान करना सुरुखर हमारा जो अभी बरतबान में बांदे दिया जा रहा है वो बजारदर से निर्धारन लेकिन सरकार का जो एक पत्र आया हुआ है समानपर्शाशन बिवाक का जिसका कि हम लोग मांग पत्र में जिक्र कर चुके हैं उस पत्र के अनुसार जो एक नियमित कर्मी के तरह हमारा सरकार निया भत्ता है वो सारे भत्ते सब को जोड़ करके जो होता है समय की दूप से वो दे होगा आज हम लोग धर्णा परदर्शन नहीं भूखरताल पर सभी पैठे हुए और तीन दिन का यह भूखरताल हमारा यह जारी रहेगा आगे हमारा जो आंदोलत जारी रहेगा हमारा आतमदा तक का ही अंदोलत जी पहले भी हम लोग सरकार को वीभाग को इसक लिए मंग पत्र दिये दे चुके दोड़कार नहीं संग्यान में लिया नहीं हमारे विभाग ने संग्यान में लिया आपके चैनल से यह भी कहना चाहती हूँ कि पदाधीकारी लोग हम लेकिन आप मौकी रूप से कहतें कि मांगे जाइज नहीं तो आप इसको बताईएगा न कि किस प्रकार आप पहर हैं कि हमारी मांगे जाइज नहीं कि समान कम समान वेतर मिलना चाहिए सरकार जो आट मैंना पहले हम लोगों का कमिटमेंट किया था कि आप लोगों को पेमेंट हम लोग बढ़ा देंगे आज तक नहीं बढ़ा है हमारा जो दो दिनों का विसेसाफ कास में मिलता था वो भी बंद कर दिया गया है यह हमारी मांग है कि हमें हमारी कार के अनुसर पेमेंट बढ़ाईए हमारा पारिसरमिक दीजिए और जो दिनों का विसेसाफ कास आपने बंद कर दिया है वो विसेसाफ कास दीजिए उस हमारी अध्यक्ष महोद्या प्रीति कुमारी से बात हुई थी उन लोगों ने बात को आट मैने पहले रखा था हम लोगों को आप लोग आप लोग घरताल पे मज जाए तो कि हम लोग आपका मांग पुड़ा हो जाएगा तो उसी आशावसन पर हम लोग भी नहीं गये लेकिन आट मैना क्या नो मैना होने वाला है हमारी बात पर सरकार की बात अभी तक पूड़ी नहीं हुई और रिवास होकर हम लोग इसका गार पे आगए है इस मेति कुमारी महला प्रवेची का मुगेर जी जोल्ड जुल्री डाइमंड जुल्री प्लाटिनम जुल्री सिल्वर और स्टून्स की एक संपूर्ण रेंज जग मुहलाल शिवरतनलाल जुलर्स पटना सिटी चोप पटना